जय हिंद प्यारे दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज की इस Video में। और आज की ये स्पेशल Video बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है प्यारे बच्चों, class 12 के history यानी कि इतिहास के सब्जेक्ट लिए, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कल यानी कि 29 मार्च 2023 को आपके history सब्जेक्ट का cbse board का exam होने वाला है। जी हाँ, जिसकी तैयारी ऑलरेडी हमने बहुत बढ़िया आपकी करवाई हुई है, जिसमें आपको 3 sample paper, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और मैप की Video हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, ठीक है। तो आज की इस Video में हम एक ऐसे most important sample question paper को यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं बच्चों, जिसमें हमने पिछले 10 साल के board के पेपर में जो क्वेश्चन आंसर बहुत बार पूछे गए रिपीटेड क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पर लिया है, ठीक है। तो बहुत संभावना है, बहुत चांसेस हैं जो क्वेश्चन अभी हम इस पेपर में देखेंगे उसके आपके कल के पेपर में आने के, ठीक है। तो पूरा का पूरा पेपर आपको line to line even word to word बहुत बढ़िया तरीके से समझाऊंगा, ठीक है। 50 मिनट के अराउंड का Video बनेगा, बट हाँ इस Video से आपकी जो तैयारी है पेपर की वो बहुत बढ़िया हो जाएगी, ठीक है। तो आइए शुरुआत करेंगे बिना देरी करते हुए, और ये Video हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम के लिए होने वाली है। ओके, जिन बच्चों को पेपर का पैटर्न पता है उनके लिए बहुत अच्छी बात है, वो 2 मिनट आगे जा सकते हैं। जिनको नहीं पता है अभी भी उनकी जानकारी के लिए बता देते हैं। पेपर का कोड है आपका 027, पेपर 3 घंटे का आएगा और पेपर की वेटेज होगी आपकी 80 मार्क्स की, ठीक है। अब पेपर में आपको यहाँ पे एक सेट मिल जाएगा, यहाँ पे कोड मिलेगा, यहाँ पे एक सीरीज मिलेगी और इन बॉक्स के अंदर आपको अपना cbse का रोल नंबर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एग्जाम्पल के लिए हमने लिया हुआ है, आपका लगाने वाला, ठीक है। पेपर में एक तो आपका मैप आएगा, ठीक है, और टोटल क्वेश्चन होंगे आपके 34, और जो आपका पेपर का कोड होगा वो आपको अपनी आंसर शीट पर लिखना है मुख्य प्रश्न पर, ये चीज याद रखिएगा। बाकी साढ़े दस से डेढ़ का आपका पेपर है, 15 मिनट पेपर को पढ़ने के लिए मिलते हैं। अब यहाँ पे पेपर के पैटर्न को बड़े ध्यान से समझो, इसको नहीं पता है। 5 खंड में आपका पेपर डिवाइड होगा, ए बी सी डी और ई, जिसमें आपके टोटल 34 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अब खंड नंबर जो आपका ए रहेगा इसमें आपके 1 से 21 एक अंक के बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, यानी कि टोटल आपके जो है 1 नंबर के 21 होंगे एमसीक्यू, ठीक है। फिर खंड नंबर बी में आपके 22 से 27 लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, 3-3 नंबर के, यानी कि 3 नंबर के आपके 6 क्वेश्चन होंगे। और कई बच्चों को जानना होता है सही चॉइस मिलेगी या नहीं, तो जी हाँ, आपको इसमें 2 चॉइस मिलेंगी 3 नंबर के क्वेश्चन, ठीक है। खंड नंबर सी में 28 से जो 30, यानी कि 28 29 30, 8 नंबर के 3 क्वेश्चन होंगे और इन तीनों में ही आपको चॉइस मिलेगी, ठीक है। खंड नंबर डी में आपके 4-4 नंबर के 3 जो है वो होंगे स्रोत आधारित क्वेश्चन, ठीक है। बाकी एक आपका जो खंड ई बचता है इसमें एक ही क्वेश्चन होगा 34वां, मैप बेस्ड पांच नंबर, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया आपका पेपर का पैटर्न। तो हम क्या करेंगे, इसे दो पार्ट में समझेंगे। इस Video में हम आपको खंड नंबर ए और खंड नंबर बी समझा देंगे, बाकी आपका खंड सी, डी और ई, इसके लिए पार्ट टू का Video बना दिया जाएगा, जिसका लिंक बहुत ही जल्द आपको यहाँ पे आई बटन में देखने को मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिए, ठीक है। पेपर का पैटर्न बढ़िया तरीके से आपको समझ में आ गया। बाकी जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देख लेंगे। सेक्शन ए में इक्कीस एमसीक्यू, सेक्शन बी में आपके बाईस से सत्ताईस शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, तीन तीन नंबर के छह। सेक्शन सी में लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है अट्ठाईस से तीस, ये आपके जो है वो आठ मार्क्स के तीन क्वेश्चन होंगे। सेक्शन डी में फोर मार्क्स के इकतीस, बत्तीस, तैंतीस शॉर्ट बेस्ड क्वेश्चन होंगे, और सेक्शन ई में क्वेश्चन थर्टी फोर होगा मैप बेस्ड, ठीक है, पांच नंबर, ठीक है। तो आइए, ओके, तो यहां से हमारा सेक्शन नंबर ए, खंड ए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पे स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। और इस सेक्शन ए में आपके टोटल होने वाले हैं इक्कीस एमसीक्यू। तो जो भी बच्चे इस Video को देख रहे हैं, सभी से एक रिक्वेस्ट है छोटी सी कि आप इन एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में, लाइव सेशन में या फिर अपने मन ही मन जरूर दीजिएगा, जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और जब एमसीक्यू कंप्लीट होंगे तो आप सभी बच्चों ने मुझे कमेंट में बताना है कि इक्कीस एमसीक्यू में से आपने कितने राइट आंसर दिए, ताकि मुझे भी पता चले कि आपने तैयारी कैसी कर रखी है, ठीक है। और एक चीज, ये जो इक्कीस हमने एमसीक्यू लिए है ना, इसका लेवल मैंने ऐसा बनाया हुआ है कि इन इक्कीस एमसीक्यू में से आपके पचास प्लस एमसीक्यू निकल सकते हैं। जी हाँ, इसीलिए मैं आपसे फिर से कहता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट Video, बड़े ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो आइए शुरुआत करेंगे। सबसे पहले क्या दिया गया बच्चों, हमें एक जानकारी दी गई है, इसकी सहायता से हमें व्यक्ति की पहचान करनी। तो ये कहानी उस समय की है जब जवाहरलाल नेहरू जी ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था। तो एक व्यक्ति थे जिन्होंने ये कहा कि एक आदिवासी होने के नाते मुझसे ये उम्मीद नहीं की जाती कि मैं इस उद्देश्य प्रस्ताव की पेचीदगियों को समझता होऊंगा, ठीक है। मेरे लोगों को पिछले छह हजार सालों से अपमानित किया जाता रहा है, समाज में वे उपेक्षित रहे हैं, ठीक है ना। तो आदिवासियों के संबंध में ये बात किसने कही, ठीक है। तो आपको समझना ही किसकी बात है, क्या ये बात जयपाल सिंह की है, क्या ये बात गन, गन्नू ने कही है जो कि आदिवासी था, एनजी रंगा ने कही है, या फिर अंबेडकर ने कही है। तो यहाँ पे ना बच्चों को दो लोगों को लेकर कंफ्यूजन होगी, एक तो एनजी रंगा और एक जयपाल सिंह। तो इनमें से कौन सा राइट आंसर जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर है बच्चों आपका ऑप्शन नंबर ए, जयपाल सिंह, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे निकल कर आ जाएगा, ठीक है बच्चों। अब इसी तरीके से जो बच्चे इंग्लिश मीडियम यहाँ पे देख लेंगे, identify the person with the help of the following information, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा, ठीक है।
अब एक बहुत ही बढ़िया प्यारा सा और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, एक तरफ है तिथि और एक तरफ है घटना, तो हमें ये देखना, मिलान करना है कि कौन सा किससे जाने वाला है, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम डेट के अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है। तो अप्रैल 1919 को क्या हुआ था बच्चों? अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। क्या हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड। ये एक रीजन था जिसकी वजह से महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था, ये एक रीजन था उसी में, ठीक है। जैसे रॉलेट एक्ट था वो भी एक रीजन था, ये चीजें आती हैं। 1930 मार्च अप्रैल में क्या हुआ था? महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था, यानी कि दांडी यात्रा शुरू की थी, ठीक है। 1931 में क्या हुआ था? तो 1931 में दो चीजें हुई थी, एक तो गांधी इरविन समझौता हुआ था और एक हुआ था गोल मेज सम्मेलन, कौन सा? सेकंड, ठीक है। और 1942 में क्या हुआ था बच्चों? भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था, जिसका इस संबंध में एक 8 नंबर का क्वेश्चन बनता है कि भारत छोड़ो आंदोलन सही मायनों में जन आंदोलन कैसे था, इसके संबंध में। तो आपको ये समझ में आ गया कि कौन सा किससे मिलान खा रहा है। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारे सामने ऑप्शन कौन सा होगा। तो पहले का डी किसमें है? इन दो में दिया हुआ है। फिर क्या है कि दूसरे का ए किसमें है, तो इन दोनों में ही दूसरे का ए है। तीसरे का बी किसमें है, तो तीसरे का बी हमारा यहाँ पर दिया हुआ है, ये वाला, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन होगा हमारा? सी वाला जो हमारा ऑप्शन है ये राइट हो जाएगा, ठीक है भाई। तो आई होप आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। इसी तरीके से आपसे इंग्लिश में मैच कर सकते हैं। 1942 यहाँ पे आ जाए, एक सेकेंड, 1942 जो है ये आपका इधर आ जाएगा क्वाइट इंडिया मूवमेंट। 1999 अप्रैल जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है। मार्च अप्रैल 1930 आपका बी, एंड 1931 गांधी ने pact in second round table conference, that is option number C is the complete, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में। अब यहाँ पर भी आपके बहुत से पॉइंट एक साथ कंप्लीट होंगे। यहाँ पे हमें क्या देखना है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज में शामिल असत्य कथन का चयन कीजिए, यानी कि हड़प्पा सभ्यता की खोज में हमें एक गलत कथन का यहाँ पे चयन करना है। तो ध्यान रखिएगा बच्चों, बड़े ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले बात आती है कि हड़प्पा स्थल का उत्खनन किसने किया था, तो दयाराम साहनी ने। कब किया था भाई? 1921 में। तो हमारा ए जो है ये राइट है। सेकंड, मोहनजोदड़ो स्थल का उत्खनन किसने किया था? 1922 में, मतलब कब हुआ था? 1922 में। किसने किया था? राखल दास बनर्जी ने, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता जो थी इसका नामकरण किसने किया था? तो जॉन मार्शल ने। कब किया था? 1924 में। तो ये आपको तीनों समझ में आ गए। लेकिन ये बात जब आ गई ना कि कनिंघम को जो हड़प्पाई मोहर मिली थी उसका उसने सही आकलन किया था, ये बात गलत है, ठीक है ना। हड़प्पाई मोहर जो मिली थी उसने उसका सही आकलन नहीं किया था, और यहाँ पे क्या बताया गया, सही आकलन कर लिया गया था, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों। तो आपको एक ही साथ बहुत से क्वेश्चन समझ में आ गए। क्या हड़प्पा स्थल का उत्खनन किसने किया था? दयाराम साहनी ने। कब किया था? 1921 में। मोहनजोदड़ो स्थल का उत्खनन कब हुआ था? 1922 में। किसने करवाया था? राखलदास बनर्जी ने। सिंधु घाटी में एक नवीन सभ्यता है, इसकी घोषणा किसने की थी? जॉन मार्शल ने। कब की थी? 1924 में, ठीक है। तो आपके इस तरीके से हड़प्पा सभ्यता के बारे में ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इसलिए मैंने बोला था कि एक ही क्वेश्चन से बहुत से एमसीक्यू बनेंगे आपके, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है कि select the false statement involved in the discovery of Harappan civilization, that is Cunningham. Correct assignment of the Harappan seal, that is wrong. Okay, question number fourth बड़े ध्यान से समझिएगा बच्चों, आपकी सपोर्टिंग मटेरियल में भी क्वेश्चन दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। महात्मा गांधी जी के अनुसार राष्ट्रभाषा में जो विशेषता नहीं होनी चाहिए वो क्या है? यानी कि राष्ट्रभाषा में यहाँ पर जो विशेषताएं दी गई वो तीन शामिल हैं, एक जो है वो महात्मा गांधी कहते हैं ये शामिल नहीं है। क्या ये जो राष्ट्रभाषा है ये एक समूह तथा शक्तिशाली भाषा होनी चाहिए? बिल्कुल ठीक है बात भाई, महात्मा गांधी जी ऐसा ही कहते थे। मानवीय विचार तथा भावनाओं के पूरे समुच्चय को अभिव्यक्ति देने वाली होनी चाहिए, यानी कि मनुष्य जो है, भारतीय जो है अपनी भावनाओं को लोगों के सामने अभिव्यक्त कर सके, अपने विचार को रख सके, ऐसी भाषा होनी चाहिए। साथ ही समाज में व्याप्त जितने भी समुदाय हैं इनके बीच में एक नॉर्मली, चाहे अनपढ़ हो या पढ़ा लिखा हो, इनके बीच का ना जो संचार का माध्यम है वो इसमें होना चाहिए, तो ये भी ठीक है। लेकिन महात्मा गांधी ने कभी भी ये बात नहीं कही कि राष्ट्रभाषा ऐसी हो जिससे केवल हिंदी लोग ही आसानी से समझ सके, ये गलत है, ठीक है, क्योंकि राष्ट्रभाषा ऐसी होनी चाहिए जिससे भारत के नागरिक अच्छे तरीके से समझ सकें। लेकिन जब वर्ड यहाँ पे ये यूज हो गया हिंदी लोग आसानी से, तो ये गलत हो जाता है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया ना, option number D is wrong. According to Mahatma Gandhi, the specially which should not be there in the national language is, यहाँ पे आपका A B C is the right, but option number D is wrong. Complete है। अब देखिए क्या दिया गया है, हमें यहाँ पे एक छवि दी गई है, चित्र दिया गया, हमें पहचानना है ये क्या है। क्या ये कमल महल है, क्या ये हजार राम मंदिर है, विरूपाक्ष मंदिर है या फिर महानवी डिब्बा है। तो अब बड़े ध्यान से इसके स्ट्रक्चर को देखिएगा। इस स्ट्रक्चर में जब आप देखेंगे तो जैसे कमल का फूल होता है ना, तो यहाँ पे इस तरीके से ये डंड, डंडी होती है, ऊपर की तरफ से ये खुला हुआ होता है, ठीक है ना, इस तरीके से। तो ये क्या दर्शा रहा है, ये कमल महल को दर्शा रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। ये किसको दर्शा रहा है, कमल महल को ये दर्शा रहा है, ठीक है। तो ये चीज हो जाएगी, ओके। उसके बाद में देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सी संथाल लोगों की विशेषता नहीं है। संथाल लोग, तो संथाल लोग जो थे इन्होंने जंगल को साफ करने के करके खेती करनी शुरू कर दी थी। ये लोग स्थायी कृषि करते थे और इमारती लकड़ी को काटते थे, ठीक है। ये झूम खेती नहीं करते थे, जो पहाड़िया लोग हुआ करते थे वो करते थे झूम की खेती, संथाल नहीं करते थे, ठीक है। इंग्लिश में identify the given image from the following option, that is Kamal Mahal, and which of the following is not a characteristic of the Santhal people, that is option number A. Complete है।
चलिए क्वेश्चन नंबर आपका आता है सिक्स। बहुत ही बढ़िया प्रश्न तो बहुत बढ़िया प्रश्न है, बड़े ध्यान से समझिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन एक साथ आपको समझाऊं। देखिए क्या कहा गया है कि आपको यहाँ पे ना असत्य का चयन करना है। तो 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग के द्वारा प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस का ऐलान किया गया, बिल्कुल ठीक है बात भाई। 15 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में सैनिक विद्रोह शुरुआत हुआ, गलत है, ये 15 नहीं बल्कि कितना था, 10 मई था, ठीक है। 1949 दिसंबर में संविधान पर हस्ताक्षर हुए, जो हमारा पूरा संविधान बन रहा था उस पर हस्ताक्षर हुए थे। 1856 एंड 57 में अंग्रेजों के द्वारा अवध में एक मुश्त एक मुश्त जो बंदोबस्त था, लगान बंदोबस्त, ये लागू किया गया। तो ये सभी के सभी राइट है। मतलब क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे जो ये बात कही गई है ना कि मेरठ में सैनिक विद्रोह शुरुआत हुआ पंद्रह मई को, ये वाला गलत है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर बी हो जाएगा। बट अब थोड़ा बड़े ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे आंसर तो बी हो गया, आप समझ गए। अब थोड़ा और ध्यान से समझो, अगर आपसे पूछा जाए कि प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस का ऐलान जो था, ठीक है ना, किसने किया था, मुस्लिम लीग ने। किस दिन मनाया गया था भाई, तो 16 अगस्त 1946 को। भारतीय संविधान जब पूर्ण रूप से बन गया था तो उस पर हस्ताक्षर कब हुए थे, दिसंबर 1949 में। अगर आपसे ये पूछा जाए अंग्रेजों के द्वारा अवध में एक मुश्त बंदोबस्त जो लगान था ये कब लागू किया गया था, अठारह सौ छप्पन। अब एक चीज, मेरठ में जो सैनिक विद्रोह की शुरुआत हुई थी ये कब हुई थी भाई, तो ये 10 मई, ठीक है ना, 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ही थी, ठीक है। आ रहा है समझ में बढ़िया तरीके से, ओके वेल यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका बी वाला। Choice the false in the following, तो fifteenth May 1857 military mutiny in Meerut, that is wrong. Okay question number seven, इसमें देखिए आपके तीन चार पॉइंट एक तरीके से कंप्लीट होंगे। जैसे अबुल फजल की आईने अकबरी आंकड़ों के वर्गीकरण तथा ऐतिहासिक और प्रशासनिक परियोजना का नतीजा थी, जिसे डैश में पांच बार संशोधन करने के बाद पूरा किया गया। यानी कि पहले तो आपको याद रखना है कि आईने अकबरी किसकी जिल्द है, तो जो अकबरनामा है बच्चों, किसकी, अकबरनामा, ठीक है ना, अकबरनामा की ये तीसरी जिल्द है जिसको आईने अकबरी बोलते हैं। आईने अकबरी का संशोधन करके पांच बार संशोधन करके इसका जो पूरा का पूरा वर्गीकरण है, जो परियोजना वगैरह थी, ये पांच बार अबुल फजल के द्वारा संशोधित करके तैयार की गई। तो वो कौन सा टाइम पीरियड था जब ये पूरी हुई थी, सोलह सौ अट्ठानवे या फिर अठारह सौ अट्ठानवे, पंद्रह सौ अट्ठानवे या सोलह सौ अड़सठ, कब हुई थी ये पूरी भाई, तो पूरी हुई थी पंद्रह सौ अट्ठानवे में। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट है, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चन था वो भी समझा दिया।
उसके बाद में यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। अब देखिए क्या दिया गया है, विजयनगर की भौगोलिक स्थिति के विषय में सबसे चौंका देने वाला तथ्य डैश नदी द्वारा यहाँ निर्मित एक डैश है। तो किस नदी के द्वारा क्या निर्मित है भौगोलिक स्थिति को चौंका देने वाला तथ्य, ठीक है। तो आप सभी को पता है कृष्णा नदी और तुंगभद्रा नदी ये दोनों आ जाती हैं, ठीक है। अब नदी के द्वारा कोई जलाशय तो बनाया नहीं जाएगा, बेसिकली सिंपल सी बात है, कोई प्राकृतिक कुंडी बनाया जाएगा, तो मतलब सी या फिर डी इनमें से कोई एक हो सकता है, ठीक है। तो तुंगभद्रा नदी जो है ये चौंका देने वाला तथ्य है जिसके माध्यम से एक प्राकृतिक कुंड का निर्माण होता है जिससे पानी कभी भी खत्म नहीं होता, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन अब मैं आपसे पूछता हूं, आपने ये बताना है, देखिए वैसे सिंपल क्वेश्चन होगा, आप सभी को पता होगा, हीरिया नहर का निर्माण किसमें किसने करवाया था, ठीक है। हीरिया नहर का जो निर्माण था, ठीक है, किसका, हीरिया नहर का निर्माण बेसिकली किसने करवाया था, आपको उस वंश का नाम पता है, और चलिए वंश का नाम पता है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वंश के नाम के साथ साथ जिससे उसका काल भी पता है, ठीक है, जिस वंश ने करवाया था वो अगर काल भी पता है तो काल भी बताइएगा, बाकी वंश भी बताइएगा किस वंश ने करवाया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन आपका ये हो गया आज के लिए, होमवर्क हो गया एक तरीके से। ओके बच्चों, तो यहाँ पे the most surprising fact about the geographical location of Vijayanagar is a dash formed by dash river, that is Tungabhadra river and natural pool. आगे अभिकथन कारण दिए गए बच्चों, बड़े ध्यान से समझिएगा। अभिकथन कहता है कि संविधान सभा में हुई चर्चाएं जनमत से प्रभावित होती थी, यानी कि संविधान सभा में जो भी चर्चा होती, जो बहस होती, वो पूरी की पूरी तरीके से जनमत से प्रभावित होती थी। कारण, क्योंकि जब भी संविधान सभा में बहस होती थी तो विभिन्न पक्षों की दलीलों को अखबार में भी छापा जाता था, जिसके माध्यम से तमाम प्रस्तावों पर सार्वजनिक रूप से हम आम लोग, हम आम नागरिक उस समय के जब संविधान बन रहा था तो वो आपस में बहस वगैरह करते थे। तो इससे ये पता चलता है कि संविधान सभा में जो भी चर्चा हुई वो जनमत से प्रभावित थी। तो मतलब क्या हुआ भाई, हमारा ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की बहुत ही बढ़िया व्याख्या भी कर रहे हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए इंग्लिश में देख लेंगे, असर्शन ठीक है, रीजन ठीक है, और यहाँ पे एक्सप्रेशन भी आ जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हाँ आप देखो भाई, यहाँ पे आपके तकरीबन एक ही साथ में टेन प्लस एमसीक्यू एक साथ कंप्लीट होंगे, बड़े ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे आपको महात्मा बुद्ध से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। क्या महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था? पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। किस कुल में हुआ था भाई? शाक्य कुल में। कहां पर हुआ था, किस कंट्री में? नेपाल में। नेपाल में कहां पर? लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है। ज्ञान, इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया। बोध गया कहाँ पे है? बिहार में। किस आयु में? पैंतीस वर्ष की आयु में। उस समय ईसा पूर्व के हिसाब से कितना आयु रहा होगा? पांच सौ अट्ठाईस ईसा पूर्व। मृत्यु कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। कहाँ पर हुई थी? भारत के कुशीनगर में हुई थी, ठीक है। इनकी टोटल मृत्यु वाली आयु कितनी थी? अस्सी वर्ष। इनकी माता का नाम है महामाया, इनकी उपमाता का नाम है प्रजापति गौतमी।
ठीक है, तो आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, इनके जन्म के बारे में, ज्ञान के बारे में, मृत्यु के बारे में, माताओं के बारे में। ठीक है, वेल, आपको ये तो समझ में आ गया। यहाँ पे आपका जो ऑप्शन नंबर सेकंड है ना, यानी कि जो बी है, ये राइट हो जाएगा, सारे के सारे सही है। लेकिन आप ना यहाँ पे बड़े ध्यान से समझ के जाइएगा कि अगर आपसे पूछा जाए महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था, पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। किस कुल में हुआ था बच्चों? तो शाक्य कुल में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था। ठीक है, इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया बिहार में हुई थी। तब इनकी आयु क्या रही होगी? पैंतीस वर्ष की रही होगी। और वैसे हम डेट की बात करें तो पांच सौ अट्ठाईस ईसा पूर्व। इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो पांच सौ तिरासी, सॉरी, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। ठीक है, कहां पर हुई थी? भारत के कुशीनगर में हुई थी। इनकी माता का नाम क्या था? महामाया। ठीक है, उपमाता का नाम प्रजापति गौतमी। एक क्वेश्चन प्रजापति गौतमी के बारे में ये भी आ जाएगा कि बौद्ध संघ में शामिल होने वाली सर्वप्रथम महिला कौन थी? तो ये इनकी उपमाताएं थी जिनका नाम था प्रजापति गौतमी जी। ठीक है, तो आई होप आपको महात्मा बुद्ध जी के बारे में अब कोई भी क्वेश्चन के लिए के डाउट नहीं बचेगा, है ना। चलिए, consider the following statement related to the Mahatma Buddha. यहाँ पे बॉर्न, इलेजमेंट, डेथ, मदर, इन सभी के बारे में सभी के सभी राइट है। ओके, चलिए अब बड़े ध्यान से समझिएगा क्या कहा गया है। ये एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने बाबा गुरु नानक तथा उनके चार उत्तराधिकारियों जैसे बाबा फरीद और रविदास एक आधे और हो जाएंगे, और साथ ही साथ कबीर की जो वाणी थी इसको आदि ग्रंथ साहिब में संकलित किया था। तो ये व्यक्ति कौन थे? गुरु गोविंद सिंह, गुरु नानक स्वयं, ये तो हो ही नहीं सकता, गुरु अर्जन देव जी या फिर गुरु अंगद। तो भाई गुरु अंगद के बाद में ये बात हुई है। ठीक है, बेसिकली गुरु नानक जी अपने बाद गुरु पद पर गुरु बेसिकली उनका जो शिष्य होता है अंगद, उसी को यहाँ पे बेसिकली अपने उत्तराधिकारी के रूप में चुन के जाते हैं। ठीक है, तो गोविंद सिंह जी या फिर अर्जन देव जी, इनमें से कोई एक हो सकता है। तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है Guru Arjan Dev ji. Option number C हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, Who compiled the speech of Baba Guru Nanak and his four successors Baba Farid, Ravidas, Kabir in uh, Adi Adi Granth Sahib? तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अंग्रेजों के द्वारा, दो पॉइंट है यहाँ पे, अंग्रेजों के द्वारा नवाब वाजिद अली शाह को गद्दी से कब हटाया गया और साथ ही अवध का अधिग्रहण कब हुआ था? तो आप सभी को इसका आंसर पता होगा बच्चों, कब हुआ था? अठारह सौ सत्तावन में। बट आंसर अठारह सौ सत्तावन नहीं है, आंसर क्या है इसका? आंसर है इससे एक साल पहले, यानी कि अठारह सौ छप्पन में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट है। ओके, <clears throat> चलिए यहाँ पे ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। आगे बात करेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी के क्रियाकलापों को विनियमित करने के लिए ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया? बड़े ध्यान से समझिएगा, ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो यहाँ पे मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के जो क्रियाकलाप हैं उन पे नजर रखने के लिए, उनके कार्यकलापों को ध्यान में रखने के लिए, ठीक है, और बहुत सारी बातों को ध्यान में रखने के लिए ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ना एक रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया था। तो ये कब किया था?
1773, तिरसठ, तिरानवे या फिर तिरासी। राइट आंसर क्या है इसका? राइट आंसर है बच्चों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, कब किया था? 1773 में। Okay, when was the regulating act passed by the British Parliament to regulate the activities of East India Company? 1773। आगे बड़े ध्यान से समझिएगा बच्चों, दिया गया है किलेबंदी, किलेबंद बस्ती में प्रवेश द्वार मेहराब और साथ ही द्वार के ऊपर बनी गुंबद तुर्की सुल्तानों द्वारा प्रवर्तित स्थापत्य के तत्व के माने जाते थे, इसे डैश कहते थे। यानी कि जब हम विजयनगर साम्राज्य की बात करते हैं तो किलेबंदी में जो प्रवेश द्वार थे इन पर मेहराब और जो दीवार थी इन पर जो गुंबद बनी थी ये तुर्की सुल्तानों के द्वारा ऐसे मानी जाती है, उसके तत्व को यहाँ पे दर्शाया गया, स्थापत्य के तत्व को समझ। तो ये क्या कहलाती थी, किस किस शैली को बोलते थे इसे? क्या ये इंडो ऑस्ट्रेलियाई शैली थी? ये ऐसी कोई शैली नहीं है। इंडो इस्लामिक, यूरोपियन फिर अरेबियन थी। तो ये थी बच्चों इंडो इस्लामिक शैली। ठीक है, option number B is the correct. यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, इंडो इस्लामिक। फिफ्टीन क्वेश्चन क्या है बच्चों, ये एक ऐसी दरगाह थी, ठीक है, इस दरगाह का नाम आपको पहचानना है कि डैश की दरगाह शेख की सदाचारिता, शेख की धर्मनिष्ठता और उनके वारिस और राजसी मेहमानों द्वारा दिए गए प्रश्रय के कारण और तेजी से विकसित हुई, लोगों को इसके बारे में पता चला था। तो वो कौन सी दरगाह थी जो ऐसे विकसित हुई थी? तो दरगाह का क्या नाम है? शेख नजरुद्दीन, शेख फखरुद्दीन, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती या फिर बख्तियार काकी। तो राइट आंसर है बच्चों option number C, Khwaja Moinuddin Chishti. ठीक है, चलिए, The dargah was due to the uh, merit and pity of the say of the Sheikh and the patronage given by his heirs and royal guests. So that is Khwaja Moinuddin Chishti. Question number 16। अब यहाँ पे देखिए बड़े ध्यान से समझिएगा। पश्चिमी भारत में वे व्यापारी जो अक्सर एक मजबूत सामुदायिक अथवा बंधुत्व के संबंध में जुड़े होते थे, ठीक है, और यानी कि ये ऐसे व्यापारी थे जिनका अपने खुद का बहुत बड़ा समुदाय होता था, बंधुत्व के साथ में जुड़े होते थे, ठीक है, इनकी अपनी जाति और व्यावसायिक संस्थाएं होती थी जिनके माध्यम से संगठित रहते। तो ये क्या कहलाते थे? क्या ये सेठ कहलाते, मास्तुवन, कुदरई या फिर महाजन? क्या कहलाते थे ऐसे व्यक्ति? ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति को नाम दिया जाता था बच्चों महाजन। और महाजन का जो मुखिया होता था बच्चों वो कहलाता था सेठ। ठीक है, वैसे आपका आंसर जो है इसके लिए डी हो जाएगा, लेकिन महाजन का मुखिया कौन होता था अगर पूछा जाए तो सेठ कहलाता था। ठीक है, इसी तरीके से आपसे इंग्लिश पढ़ सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। एक किताब है बच्चों बौद्ध धर्म के संबंध में, दी हेरिटेज ऑफ शाक्य मुनि। क्या है? Buddha Gaya the heritage of Shakya Muni. इसका प्रकाशन कब हुआ था? 1878, 1925, 1923, 1989। कब हुआ था भाई? तो ये हुआ था बच्चों 1878 में। ठीक है, option number A is the correct. Okay, when was Buddha Gaya the heritage of Shakyamuni published? 1870। Okay, अब देखो 18 में आपके तीन चार क्वेश्चन एक साथ कंप्लीट होने वाले हैं। इसमें क्या दिया गया है, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में एक पुरातत्ववेत्ता थे जिनका नाम था बीवी लाल। तो इन्होंने मेरठ के हस्तिनापुर गांव में उत्खनन का काम किया और वर्तमान में ये किस राज्य में स्थित है। वैसे आपको ये बता दूं, हस्तिनापुर का जो 95% इलाका है वो तो यूपी में आ जाता है, ठीक है। तो आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, यूपी। थोड़ा बहुत इलाका हरियाणा में भी आ सकता है, जैसे कुरुक्षेत्र वगैरह है ना, तो ये हरियाणा में आ सकता है, लेकिन हस्तिनापुर गांव जो है वो पूरा का पूरा यूपी में आ जाता है, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान से समझिए, अगर आपसे ये पूछा जाए बच्चों कि हस्तिनापुर नामक गांव कहां पर स्थित है वर्तमान में, तो यूपी में। हस्तिनापुर नामक गांव जो है ये यूपी में कहां पर है, मेरठ में। इसकी खुदाई किसने करवाई थी, तो बीबी लाल ने। कब करवाई थी भाई, उन्नीस सौ इक्यावन बावन के दौरान करवाई थी, ठीक है ना। तो ये चीज है। आई होप आपको ये पूरे का पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। In 51-52 the archaeologist BV Lal did excavation work in Hastinapur village of Meerut in which state currently located UP. 19 question की बात करते हैं, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो बहुत अच्छा है। हमें यहाँ पे सिक्कों के विकास के बारे में एक असत्य कथन का चयन करना है, ठीक है। तो असत्य कथन क्या है, मैंने आपको पहले बताया है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए गए थे, तो याद रखिएगा कुषाण शासकों ने। लेकिन वहीं अगर ये पूछा जाए कि सबसे पहले सोने के भव्य सिक्के किसने साथ जारी किए थे, तो याद रखिएगा गुप्त शासकों ने, ठीक है। ऐसे सिक्के जिनमें शासकों की प्रतिमा भी होती थी और उनका नाम भी होता था, तो ये सिक्के जारी किए थे बच्चों हिंद यूनानी शासकों ने, ठीक है ना। अब बारी क्या आती है, जो गलत है ऑप्शन नंबर सी कि उत्तर भारत से रोमन सिक्के प्राप्त हुए, गलत है, क्योंकि रोमन सिक्के हमें कहां से मिले हैं, दक्षिणी भारत से मिले, ठीक है। तो सिक्कों के विकास के बारे में ये आपको समझ में आ गया। देखिए पच्चीस छब्बीस मिनट हो चुके हैं, लेकिन हाँ एमसीक्यू आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ रहे होंगे। Which statement about the developed development of coins is false, that is कहां चला गया, हाँ सी इज फॉल्स, ओके। नीचे अभिकथन कारण दिए गए, इनको ध्यान से समझिएगा। अभिकथन क्या कहता है बच्चों कि खोजी यात्राओं से नई दुनिया के खुलने से यूरोप के साथ एशिया के खासकर भारत के व्यापार में भारी विस्तार हुआ। इनकी खोजी यात्राओं से क्या हुआ, नई दुनिया खुली, जिससे यूरोप के साथ में एशिया के खासकर भारत के व्यापार तेजी से बढ़ने लगे। कारण क्या हुआ, यानी कि इसके बाद क्या हुआ, इस वजह से भारत के समुद्र पार व्यापार में एक भौगोलिक विविधता आई, तो दूसरी ओर कई नई नई वस्तुओं का भारत से व्यापार होने लगा, भारत की नई नई वस्तुओं को खरीदने लगा। तो खोजी यात्राओं से नई दुनिया हुई, भारत का व्यापार बढ़ा, भारत का व्यापार बढ़ा तो बहुत सारी वस्तुएं और विकसित होने लगी, ठीक है, भौगोलिक विविधता आने लगी। तो मतलब अभिकथन और कारण दोनों बातें यहाँ पे सही, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या होगा, option number A is correct, okay.
तो असर्शन ठीक है, रीजन ठीक है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो ऑप्शन हमारा ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। ओके, अब क्वेश्चन नंबर 21, ये वैसे मैं समझा चुका हूं आपको कि 1924 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल कौन बने थे बच्चों? तो वो बने थे जॉन मार्शल। कौन थे? John Marshall. Become the director general of the archaeological survey of India 1924, that is John Marshall. लेकिन एक चीज अगर आपसे ये पूछा जाए प्रथम कौन थे, अगर आपसे ये पूछा जाए ना कि प्रथम भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल प्रथम कौन थे, तो याद रखिएगा अलेक्जेंडर कनिंघम। कौन थे भाई? अलेक्जेंडर कनिंघम। ठीक है, आई होप बच्चों कि आप सभी को आज की ये Video यहां तक कि आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ चुकी होगी। ठीक है, तो एक बार हम एक क्वेश्चन निकालते हैं, आपको फिर समझाते हैं बढ़िया तरीके से। देखिए अभी तक के जो क्वेश्चन मैं आपको समझाया हूं वो आई होप आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आए होंगे। अभी तक की Video अच्छी लगी है तो ज्यादा से अच्छा ज्यादा से ज्यादा बच्चों Video को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज्यादा मोटिवेशन का काम करता है। एक एनर्जी आ जाती है कि हाँ भाई बच्चे लाइक कर रहे हैं, तो ना आप लाइक करो ज्यादा से ज्यादा Video को, कि आपका एक लाइक हमें बहुत ज्यादा मोटिवेशन देता है आपकी Video, आपके लिए ऐसी वीडियोस को बनाने के लिए। ठीक है, साथ ही आपके जो भी क्लासमेट्स हैं जो अपना board का पेपर देने जा रहे हैं history का, उनके साथ शेयर करो। आप सभी को ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से। ठीक है, अभी Video खत्म नहीं हुई, टेंशन नहीं, जाने का नहीं अभी। अभी हम बात करेंगे अपने सेक्शन नंबर बी की। ठीक है, अभी हम बात करेंगे सेक्शन नंबर बी की, बट उससे पहले आप सभी मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में, ठीक है, सभी कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ कि आपके 21 में से कितने एमसीक्यू राइट गए, ठीक है ना, बताना मुझे। बाकी अब यहाँ पे हमारा सेक्शन बी आ जाता है, खंड बी है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है, जिसमें 3 नंबर के 6 क्वेश्चन होंगे, 2 में आपको मिलने वाली है चॉइस। तो सीधा पॉइंट टू पॉइंट आंसर की बात करेंगे, और ये वे क्वेश्चन है जो पिछले 10 साल के board के पेपर में ज्यादातर आए हुए, इसलिए मैं आपसे फिर से कहता हूं कंप्लीट देख के जाइएगा। ठीक है, चलिए, संविधान सभा में 6 सदस्यों की भूमिका महत्वपूर्ण रही, इन्हीं 3 को स्पष्ट कीजिए। यानी कि भारतीय संविधान सभा के निर्माण में, ठीक है, मुख्यतः 6 सदस्यों की मुख्य भूमिका भूमिका रही थी। आपको किन्हीं 3 की भूमिका को यहाँ पे स्पष्ट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम भूमिका लिखेंगे बच्चों जवाहरलाल नेहरू जी की। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, ठीक है, जिसमें संविधान और स्वतंत्र भारत की एक रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी। बाकी अलग से उद्देश्य प्रस्ताव के बाद 3 नंबर क्वेश्चन मैंने एक पेपर में समझाया हुआ है। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी ने ही भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज था इसका एक खाका प्रस्तुत किया था कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज केसरिया, सफेद और गहरे रंग की 3 बराबर चौड़ाई वाली पट्टियों का तिरंगा झंडा होगा, जिसके बीच में गहरे नीले रंग का एक चक्र होगा। ठीक है, सेकंड, सरदार वल्लभ भाई पटेल। हालांकि इन्होंने प्रत्यक्ष रूप से संविधान सभा में शामिल नहीं हुए थे, लेकिन हाँ पर्दे के पीछे से इन्होंने बहुत बहुत इंपॉर्टेंट और मुख्य कार्य किए थे। इन्होंने कई रिपोर्ट रिपोर्ट के प्रारूप लिखने में खास मदद की और परस्पर विरोधी विचारों के बीच में सहमति पैदा की। आप सभी को पता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने भारत में मौजूद पांच सौ पैंसठ देसी रियासतों के, देसी रजवाड़ों के विलय को आसान बनाया, साम दाम दंड दंड भेद की नीति अपनाई थी, ठीक है ना। तो ये इनका एक और काम यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। बात करें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, तो ये संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बने थे सबसे पहले 11 दिसंबर 1946 को। याद रखिएगा कब, 11 दिसंबर 1946 को, ठीक है। और इन्होंने संविधान सभा का अच्छी तरह से संचालन किया। वहीं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात आ जाती है, ये संविधान सभा की प्रारूप समिति के, समिति के अध्यक्ष थे और हमेशा से ये कांग्रेस के राजनीतिक विरोधी रहे थे। बी एन राव ये सरकार के संवैधानिक सलाहकार थे, एस एन मुखर्जी ये मुख्य योजनाकार थे। बस ये चीजें, ठीक है भाई। तो आई होप कि आप सभी को ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बी एन राव और एस एन मुखर्जी, मैंने छह के छह आपको बता दिया, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन, पहाड़िया लोगों की जीवन शैली का वर्णन कीजिए। इस क्वेश्चन को आपसे थोड़ा घुमा के पूछा सकता है कि पहाड़िया लोगों की जीवन शैली संपूर्णता जंगल पर निर्भर थी, कैसे, स्पष्ट कीजिए, ठीक है। पहाड़िया लोगों के रहन सहन का वर्णन कीजिए, कुछ ये चीजें। तो आपको हर एक पॉइंट में एक ही क्वेश्चन लिखना है और याद रखिएगा ये क्वेश्चन हो सकता है आपसे आठ नंबर में पूछा जाए, तो आठ नंबर में आपको अपनी तरफ से दो से तीन पॉइंट और ऐड करने हैं, पूरे नंबर मिल जाएंगे। तो पहाड़िया लोगों की जीवन पूर्ण रूप से जंगल पर निर्भरता कैसे कैसे, देखिए पहाड़िया लोग जो थे ये जंगल के हिस्सों में झाड़ियों को काटकर और घास फूस को जलाकर जमीन को साफ कर लेते थे, ठीक है। अब जब ये जलाते थे तो जो राख होती थी, जो पोटाश होती थी, उससे जमीन उपजाऊ बन जाती थी, जहां पर ये पहाड़िया लोग तरह तरह की दालें, तरह तरह के ज्वार, बाजरा, यानी कि बहुत सारी फसलें वगैरह किया करते थे, ठीक है। व्यापार और खान पान की यहाँ पे बात आएगी कि पहाड़िया लोग जंगलों से पहाड़ी लोग जो थे वो खाने के लिए महुआ के फूल इकट्ठे करते थे, इन्हें बेचने के लिए रेशम के कोया, दाल और काठ कोयला बनाने के लिए लकड़ियां इकट्ठी करते थे, ठीक है। शिकार करने वाले, झूम खेती करने वाले, खाद्य बटोरने वाले, काठ कोयला बनाने वाले, रेशम के कीड़े पालने वाले, ऐसे लोगों के रूप में इन्हें देखा गया था, ठीक है ना। तो आपको क्या समझ में आया, एक तो ये कि ये बेसिकली जंगल के छोटे से को काट छांट कर क्या करते थे, बेसिकली घास फूस को जलाकर जमीन को साफ कर लेते थे। घास फूस को जलाया तो पोटास उपजाऊ, पोटास राख बना, मतलब राख पोटास बनी, तो क्या हुआ इससे, इससे जो है वो जमीन उपजाऊ बनी, जिससे वहां पे तरी तरीके की फसलें उगाते थे। व्यापार के लिए और खान पान के लिए जंगलों पर पूरी तरीके से निर्भर थे। खाने के लिए ये लोग महुआ के फूल इकट्ठे करते थे। व्यापार के लिए रेशम के कोया, दाल और काठ कोयला बनाने के लिए जो लकड़ी थी इसको एकत्र करते थे। ये लोग शिकार करते थे, झूम खेती करते थे, खाद्य बटोरते थे, कंद मूल फल फूल वगैरह एकत्र करते थे, काठ कोयला बनाते थे, रेशम के कीड़े पालते थे।
इस तरीके से अपना व्यापार और खान पान किया करते थे, ठीक है। इनकी जिंदगी का जो जुड़ाव था बच्चों, ये जंगल से बहुत ही घनिष्ठता से जुड़ा हुआ था। देखिए मैं आपको पहले बता दूं, आपको तीन नंबर में जो पहाड़िया लोगों की बात कही जाएगी ना, तो आपको एक ये पॉइंट लिखना है, ठीक है, और एक आपको ये पॉइंट लिखना है, और व्यापार वाले बस एक ले लेना, महुआ के फूल एकत्रित करते थे बस, ठीक है। आठ नंबर में जब आएगा ना तो ये दो पॉइंट को आपको दस पंद्रह पॉइंट में बनाना याद रखिएगा। इनकी जिंदगी का जंगल से घनिष्ठता से जुड़ाव कैसे था? ये लोग इमली के पेड़ों के बीच में अपनी झोपड़ियां बनाते थे, उन पर रहते थे। आम के पेड़ों पर छांव में ये आराम किया करते थे। पूरे प्रदेश को ये अपनी निजी भूमि मानते थे। यही रीजन था संताल और अंग्रेजों के साथ में जंगली जो पहाड़िया लोग थे इनके विद्रोह का, ठीक है। ये बाहरी लोगों के प्रवेश को प्रतिरोध मानते थे, ठीक है। इनके मुखिया समूह में एकता बनाए रखते थे और आपसी लड़ाई झगड़े को निपटा लेते थे बातचीत के द्वारा, ठीक है भाई। तो बढ़िया तरीके से कंप्लीटली आपको समझ में आ गया ना कि पहाड़िया लोगों की जो जीवन शैली वो पूर्णतः जंगल पर कैसे निर्भर रही थी, ठीक है। अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के वहां से देख लेंगे, the role of six members in the constituent assembly has been important, explain anything. तो आपने जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में समझा देना है, वल्लभ भाई पटेल जी के बारे में समझा देना है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में बता देना है, doctor Bhimrao Ambedkar, B N Rao और एस एन मुखर्जी इनके बारे में समझा, ठीक है। सेकंड आपने क्या पूछा गया है, describe the life style of the Pahadiyas, ठीक है ना। तो लाइफ स्टाइल क्या थी पहाड़ियों की, ट्रेड एंड फूड की बात, नॉर्मली कैसे ये बसते थे इसकी बात आ जाती है, and life closely linked to the forest कैसे थी भाई उसके बारे में ये आ जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड मैं आपको करवा चुका हूँ एक बार, लेकिन इंपॉर्टेंट दोबारा करवाऊं इसीलिए। मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने के मुख्य स्रोतों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो मौर्य साम्राज्य के बारे में मैं जानकारी कैसे मिलती है, वो स्रोत क्या है ये समझाना। मूर्तिकला, सबसे पहले क्या है, मूर्तिकला। मौर्य काल के प्राचीन भवन, स्तूप, मृदभांड जो कि मौर्य साम्राज्य की मूर्ति कला का वर्णन करते हैं, जिसे हमें यह पता चलता है कि यहाँ पे साहित्य कैसा रहा होगा, ठीक है। दूसरा सिक्के, सबसे पहले आहत यानी कि चोट पहुंचाकर जो सिक्के थे वो सबसे पहले यहीं पे जारी करवाए थे कुषाण शासकों ने। सोने के जो भव्य सिक्के थे वो भी गुप्त शासकों ने इसी टाइम पीरियड पे ढलवाए थे, ठीक है। इससे हमें व्यापार के बारे में, समृद्धि के बारे में और ये शासकों की में जानकारी देते हैं, क्योंकि यूनानी शासकों ने क्या किया था, शासकों की प्रतिमा उनके नाम के माध्यम से जो सिक्के थे इनको डलवाया था, ठीक है ना। तो इससे हमें मौर्य साम्राज्य के बारे में बहुत सारी जानकारियां मिलती हैं। कई साहित्यिक स्रोत हैं बच्चों, जैसे कि चंद्रगुप्त के दरबार में उपस्थित जो मुख्यमंत्री थे कौटिल्य, ठीक है ना, इनकी जो किताब है अर्थशास्त्र है, इनसे हमें उसके मौर्य साम्राज्य की बहुत सारी नई नई जानकारी मिलती है। एक यूनानी यात्री थे जिनका नाम था मेगास्थनीज, तो उनकी जो किताब इंडिका है इससे जानकारी मिलती है। वहीं बौद्ध ग्रंथ, जैन ग्रंथ, पौराणिक ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ तथा धर्मशास्त्र हो गए, यात्रिकों द्वारा छोड़े गए जो वृत्तांत हो गए, इन सभी से, इन सभी साहित्यिक स्रोतों से हम मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त कर पाते हैं।
अभिलेख की बात आ जाती है तो मौर्य मौर्य साम्राज्य से प्राप्त जो अभिलेख हैं उनसे भी हमें मौर्य साम्राज्य के जो राजा थे वो कैसे युद्ध युद्ध लड़ते थे, भूमिदान कैसे देते थे, धार्मिक गतिविधियां वगैरह क्या थी, इन सभी को पता चलता है। मेनली अभिलेखों के माध्यम से हमें अशोक शासक के बारे में पता चलता है, ये चीजें। ठीक है भाई, तो आई होप आपको ये भी बहुत बढ़िया तरीके से क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा कि मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने के मुख्य स्रोत क्या है। तो पहला मूर्तिकला, फिर सिक्के, फिर साहित्यिक स्रोत और फिर अभिलेख। ओके, इसको इंग्लिश में देख लेंगे। Describe the main source of information about the Maurya Empire, sculpture, coins, literacy sources and records. ठीक है, पूरा का पूरा क्वेश्चन और आंसर एक ही सेंस में आपको दिख गया होगा बहुत बढ़िया तरीके से। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 24, अल बिरूनी का जाति व्यवस्था के प्रति विवरण लिखिए। यानी कि अल बिरूनी जो है, ठीक है, इसने जाति व्यवस्था के बारे में भारत में जो फैली थी और इसके हिसाब से क्या क्या इसने वर्णन किया वो हमें समझा। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले अल बिरूनी ने यह बताने की कोशिश की कि जिस तरीके से भारत में जाति व्यवस्था फैली हुई है, ये केवल भारत में ही नहीं है, ये फारस तथा अन्य जो पश्चिमी देश है वहां पर भी फैली हुई है। जैसे ये बताता है कि प्राचीन फारस में चार वर्ग हुआ करते थे। जैसे भारत में बेसिकली ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र होते थे। इसी तरीके से प्राचीन फारस में चार वर्ग होते थे, बुर्सवा तथा शासक वर्ग वर्ण एक, भिक्षु तथा पुरोहित वर्ण वर्ण एक, वर्ण नंबर दो, वैज्ञानिक, चिकित्सक तथा खगोल शास्त्री वर्ण तीन, किसान और अन्य शिल्पकार वर्ण चार। ठीक है ना। तो अब यहाँ पे अल-बिरूनी ये बताता है कि इसने ब्राह्मणवादी जो व्यवस्था है इसको इसने स्वीकार किया, चलो ठीक है, लेकिन इसने ये कहा कि ब्राह्मणवादी व्यवस्था में ना जो अपवित्रता का सिद्धांत है, जो मान्यता है, मैं उसे अस्वीकार करता हूं। क्यों? क्योंकि अल-बिरूनी ये मानते हैं कि हर वो वस्तु जो अपवित्र हो जाती है वो दोबारा से अपनी पवित्रता को पा सकती है और सफल हो सकती है। ठीक है, ये एग्जाम्पल भी देता है, जैसे सूर्य हवा को स्वच्छ करता है और समुद्र में नमक पानी को गंदा होने से बचाता है। उसके अनुसार जाति व्यवस्था में अपवित्रता की अवधारणा प्रकृति के नियमों के खिलाफ है। ठीक है ना। तो अल-बिरूनी के बारे में ये ये कुछ कुछ बातें मैंने छोटे छोटे छह पॉइंट है, ठीक है, और जिसे आपको आप एक ही सीन में यहाँ से रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, देख सकते हैं स्क्रीनशॉट, ठीक है। आगे समझ में अल-बिरूनी का जाति व्यवस्था के प्रति विवरण क्या था इसके बाद। अब आती है बारी write the description of Al Biruni towards caste system. ठीक है, तो there was four classes in ancient, जो बेसिकली बात है उसकी, accept the Brahmanical interruption but reject belief of impurity. ठीक है, बाकी एग्जांपल वगैरह है वो यहाँ पे आ जाते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, ये दिया गया है बच्चों कि असहयोग आंदोलन के क्या परिणाम निकले, यानी कि महात्मा गांधी जी के द्वारा 1920 में जो असहयोग आंदोलन चलाया गया था इसके क्या परिणाम निकले इसके सफल होने के बाद। तो असहयोग आंदोलन अंग्रेजों के खिलाफ चलाए गए एक बहुत बड़े आंदोलन में से सबसे पहला आंदोलन था, जिसे 1920 में कांग्रेस ने महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में इसे शुरू किया था। इसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों के शासन की नींव तक ली गई थी। इतना पहला सबसे बड़ा आंदोलन यह रहा था। क्या परिणाम रहे थे? तो सबसे पहला परिणाम ये रहा था गांधी जी का एक जननेता के रूप में रूप में उदय होना। कैसे? गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन से पहले कई बड़े-बड़े आंदोलन चलाए गए थे, लेकिन वो राष्ट्रवादी नहीं थे। लेकिन ये जो, जो असहयोग आंदोलन था ये एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन था जिसमें खिलाफत आंदोलन को भी शामिल कर लिया गया था, खिलाफत को भी शामिल कर लिया, जिसकी सफलता से जो गांधी जी थे ये एक राष्ट्रवादी नेता के रूप में प्रसिद्ध हुए। इससे पहले महात्मा गांधी जी को भारत में कुछ ही चुनिंदा लोग जानते होंगे, ठीक है ना, लेकिन इस असहयोग आंदोलन से बहुत सारे लोग जानने लगे, ठीक है। उसके बाद स्वराज पार्टी का गठन 1922 में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने एक गर्मपंथी के रूप में ये उभरे और उन्होंने कहा कि हम कांग्रेस पार्टी से अलग होकर अपनी एक अलग पार्टी बनाएंगे, स्वराज पार्टी, लेकिन ये पूर्ण तरीके से सफल नहीं हो पाई थी, ठीक है। अब इस आंदोलन से बच्चों कांग्रेस का सामाजिक जनाधार व्यापक हुआ। कैसे? इस आंदोलन की सफलता के कारण कांग्रेस पहले से और भी ज्यादा मजबूत हो गई, ठीक है। जहां कांग्रेस की शाखाएं छोटी मोटी हुआ करती थी, लेकिन अब वो शाखाएं छोटे छोटे गांव तक, बड़े बड़े शहरों तक बहुत ज्यादा खोली गई, जिसमें उद्योगपति, शिक्षित वर्ग, अनपढ़ बहुत सारे लोग इसमें शामिल होने लगे। इससे क्या हुआ कि सामाजिक लेवल पर भी कांग्रेस अब मजबूत होती चली गई। एक क्वेश्चन ये आएगा कि आखिर समाप्त क्यों कर दिया गया था? तो उत्तर प्रदेश में स्थित चौरा चोरी नामक एक स्थान पे जो पुलिस थाना था, यहाँ पे हिंसा भड़की और तकरीबन 22 पुलिस वालों की हत्या कर दी गई। महात्मा गांधी ने पहले ही कहा था ये आंदोलन अहिंसात्मक रहेगा, हिंसा नहीं होगी, अगर हिंसा होगी तो समाप्त कर देंगे। तो फाइनली 1922 में जब चौरा चौरी की घटना होती है तो इन्होंने इस आंदोलन को समाप्त कर दिया था, ठीक है भाई। तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका होगा। गांधी जी का जननेता के रूप में उदय, स्वराज पार्टी का गठन, कांग्रेस का समाज व्यापक होना। ओके, चलिए, what were the results of non cooperation movement? तो Gandhi's rise as a mass leader. बाकी आपकी भूमिका यहां से देख लेंगे। पहला पॉइंट क्या है, क्या परिणाम निकला? Gandhi's rise as a mass leader, formation of Swaraj party and वो क्या नाम है ये, broadening of social base of Congress, ठीक है। आगे।
अगला क्वेश्चन क्या दिया बच्चों, क्वेश्चन नंबर 26, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है बच्चों, बहुत बार पेपर में आया हुआ 10 साल के board में। बुद्ध जीवन काल में, वो महात्मा बुद्ध के जीवन काल में और उनकी मृत्यु के बाद भी बौद्ध धर्म बहुत तेजी से फैला, क्या रीजंस थे इसके? ठीक है, तो बौद्ध धर्म के तेजी से फैलने के कई कारण थे। सबसे पहला कारण ये था कि लोग समकालीन धार्मिक प्रथाओं से असंतुष्ट थे। उस समय जो प्रथाएं, धार्मिक प्रथाएं चल रही थी, लोग उनसे बहुत ज्यादा असंतुष्ट थे। क्यों असंतुष्ट थे? क्योंकि उनमें इनको बेसिकली खुशी नहीं मिल रही थी, उनके साथ में भेदभाव बहुत हो रहा था। दूसरा क्या था? दूसरा रीजन ये था कि खुद से छोटे और कमजोर लोगों की तरफ बौद्ध धर्म में मित्रता का और करुणा का भाव का महत्व रखा जाता है। तृतीय ये कि बौद्ध शिक्षाओं में जन्म के आधार पर श्रेष्ठता नहीं दी जाती है, बल्कि जो व्यक्ति अच्छा आचरण करता है, अच्छे मूल्यों को समाहित करता है अपने अंदर, उन्हें महत्व दिया जाता है। साथ ही साथ महिलाओं को, जहाँ ब्राह्मणवादी व्यवस्था में बेसिकली घर तक सीमित समाज में उनके लिए पूर्वाग्रह होते हैं, उन सभी को दूर करते हुए बौद्ध धर्म में महिलाएं और पुरुष एक ही जैसे समान माने जाते हैं। और चौथा ये कि ब्राह्मणवादी विचारधाराओं में जिन्हें नीच समझा जाता था, जिन्हें अपवित्र समझा जाता था, बौद्ध धर्म में उन्हें भी सम्मान दिया गया था। ठीक है ना। तो इन सभी चार रीजंस की वजह से सैकड़ों वर्षों के दौरान जो महात्मा बुद्ध के संदेश थे, ये पूरे महाद्वीप में और उसके मध्य एशिया होते हुए चाइना, कोरिया, जापान, श्रीलंका से समुद्र पार करके म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया यहां तक फैल चुके थे। ठीक है ना। तो इस तरीके से धर्म जो था, बौद्ध धर्म, ये तेजी से फैला। ठीक है, तो हर एक रीजन समकालीन धार्मिक प्रथाओं से असंतुष्टि, ठीक है, खुद से छोटों को कमजोर लोगों के साथ मित्रता, करुणा का भाव। तृतीय बेसिकली आचरण, अच्छा आचरण, मूल्यों को महत्व देना, पुरुष महिला एक जैसे, ब्राह्मणवादी विचारधारा नीच अपवित्र माना जाता था, उसको दूर करके और सभी को सम्मान देना, ये चीजें। ठीक है। What were the reasons for the rapid spread of Buddhism during Buddha's lifetime and even after his death? That uh, death basically. तो first, second, third and fourth, ये आपके यहाँ पे आ जाते सारे के सारे पॉइंट। सिंपल है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 27 की बात करेंगे। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों। तांत्रिक पद्धति तथा वैदिक परिपाटी की तुलना कीजिए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों, तांत्रिक पद्धति तथा वैदिक परिपाटी की तुलना कीजिए। तो आइए देखते हैं। दिया गया बच्चों तांत्रिक पद्धति के बारे में। वैदिक काल के अग्नि, इंद्र, सोम ऐसे देवता मुख्य देवता थे, लेकिन इस समय ये गौण हो गए थे। यानी कि देखिए वैदिक काल में क्या था बच्चों, वैदिक काल में ना अग्नि, इंद्र, सोम ये मेन मुख्य देवता माने जाते थे, लेकिन अभी वर्तमान में ये गौण हो गए थे। वैदिक काल में साहित्य एवं मूर्तिकला में निरूपण नहीं मिला, यानी कि वैदिक काल में साहित्य और मूर्तिकला को ज्यादा विकसित नहीं किया जा सका था, ठीक है। वैदिक परिपाटी के लोग उन सभी आचारों की निंदा करते हैं जो ईश्वर की उपासना के लिए मंत्रों के उच्चारण के साथ यज्ञों के संपादन से परे, यानी कि वैदिक परिपाटी के लोग क्या कहते हैं, हम उन सभी धार्मिक आचारों की निंदा करते हैं जिसमें आप ईश्वर की उपासना के लिए मंत्रों का उच्चारण नहीं करते हैं, ईश्वर की उपासना के लिए अनुष्ठान वगैरह नहीं करते, भजन कीर्तन नहीं करते हैं, हम उन सभी आचारों की निंदा करते हैं, ठीक है। वहीं जो तांत्रिक पद्धति वाले लोग हैं वो क्या कहते हैं कि तांत्रिक आराधना में लगे लोग वैदिक सत्य की अवहेलना करते हैं। वो कहते हैं कि हम अपने इष्ट देव जो विष्णु या शिव हैं इनको कई बार सर्वोच्च प्राक्षेपित करते हैं, ठीक है, इनको सबसे उच्चतम भगवान मानते हैं। यह देवी की पूजा ज्यादातर सिंदूर से पोते गए पत्थर के रूप में करते हैं, ठीक है। यानी कि ये जो आचार संहिता जो थी ना, वैदिक परिपाटी लोग कहते थे कि भाई यज्ञ वगैरह मंत्रोच्चारण नहीं करेंगे तो हम नहीं मानेंगे, ये ऐसा करते नहीं थे। ये कैसी आराधना करते थे, ये सिंदूर से पोते गए पत्थर के रूप में। देवियों को मुख्य देवताओं की पत्नी और रूप में इस तरीके से मान्यता वगैरह भी मिली थी, ठीक है। तो ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है वैदिक काल की अग्नि इन सोम जैसे मुख्य देवताओं के संबंध के बारे में। तो आप इन सभी को अच्छे तरीके से यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की यहाँ पे हम बात कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि ग्रामीण समुदाय में दस्तकारिता का वर्णन कीजिए। ग्रामीण समुदाय में दस्तकारिता का वर्णन कीजिए। देखिए ग्रामीण समुदाय में दस्तकारिता है, दस्तकारिता का मीनिंग क्या होता है कि कृषि के अलावा अन्य कार्य को करना। तो गांवों में दस्तकार काफी अच्छी तादाद में रहते थे, कहीं कहीं तो कुल घरों के 25% घर दस्तकार दस्तकार थे, यानी कि कहीं कहीं कुल कुछ गांवों में 25% तक दस्तकार इसमें शामिल थे, ठीक है। कभी कभी किसानों में और दस्तकारों के बीच में ना फर्क करना मुश्किल हो जाता था। क्यों भाई? क्योंकि कुछ ऐसे समूह थे गांव में जो खेती भी करते थे और दस्तकारिता के काम करते थे। अब दस्तकारिता में कौन कौन से काम शामिल होते हैं, तो इसमें रंगरेजी करना, कपड़ों पे छपाई करना, मिट्टी के बर्तनों को पकाना, खेती के लिए औजारों को बनाना, उनकी मरम्मत करना, ठीक है। और कई बार ये भी होता था कि जब जो किसान है उसने फसल बो दी, अब उसके पास में टाइम खाली है, तो वो फुर्सत में क्या करता था, आ, यही खेती यार दस्तकारिता के काम कर लेता, जैसे रंगरेजी, कपड़े पर छपाई, मिट्टी के बर्तन पकाना, औजार बनाना, उनकी मदद करना, ऐसे काम ये कर लेता था। तो इन दोनों की वजह से किसान और दस्तकार इनके बीच में ना डिफरेंस करना मुश्किल हो गया। अदायगी की बात आ जाती है तो आमतौर पर या तो उन्हें फसल का हिस्सा दे दिया जाता था, या लोगों के पास में ऐसी जमीन होती थी जो है तो उपजाऊ, ठीक है, लेकिन वो फिर भी वहां पे कृषि नहीं हो पा रही है, तो ये जो थी इन दस्तकारों को दे दी जाती थी। उदाहरण के लिए एक जजमानी व्यवस्था थी बच्चों, तो बंगाल में जमींदार इन दस्तकारों की सेवाओं के बदले में, जैसे लोहार हो गए, बड़े हो गए, सुनार हो गए, इनको रोज का भत्ता देते थे, रोज का पैसा देते थे, कई बार खाने के लिए नकदी पैसा वगैरह भी दे दिया करते थे, ठीक है ना। तो ये पॉइंट है। तो आई होप आपको ग्रामीण समुदाय में दस्तकारिता का ये पार्ट बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया, ठीक है।
इंग्लिश में compare tantric system and the Vedic system, कैसे कंपेयर करेंगे आपके सामने ये जो पॉइंट है वो आ जाएंगे, ठीक है। देन सेकंड है कि describe handicraft in rural community, ठीक है। तो हैंडीक्राफ्ट रूरल कम्युनिटी में किस तरीके से आइए देखते हैं। ये दिया गया बच्चों, हाँ यहाँ से हैंडीक्राफ्ट ऑफ रूरल कम्युनिटी, तो यहाँ से ये दिए गए हैं क्या क्या काम होते थे, पेमेंट कैसे होती है, एग्जाम्पल जजमानी सिस्टम कैसा था, ये सारी चीजें यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। तो आई होप कि आप सभी को ये वाला जो पार्ट है वो बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आज का ये Video हो जाता है कंप्लीट, ठीक है। अभी यहाँ पे बचता है हमारा सेक्शन नंबर सी, जिसमें आठ नंबर के तीन क्वेश्चन होंगे, सेक्शन डी चार नंबर के तीन क्वेश्चन, सेक्शन बी एक पांच नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपके लिए पार्ट टू की जो Video है वो बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा, आप उसे भी देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा एक चीज मैंने आपको कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूँ आपके पेपर के भी आप इंपॉर्टेंट, जो कि मैंने आपको sample paper नंबर वन में करवाए हुए हैं, जिसको तकरीबन तीस से पैंतीस हजार बच्चों ने देखा हुआ भी है, आप जाके देखेंगे यूट्यूब पे तो मिल जाएगा। महात्मा गांधी जी को जानने के स्रोत क्या थे, तो भाई मैंने आपको समझाया हुआ है पेपर में, आत्मकथाएं थी, इसके माध्यम से जानते हैं, ठीक है। निजी लेखन, उनके भाषण जो दिए गए थे इनके माध्यम से जानते हैं। विभिन्न समाचार पत्रों ने उनके बारे में जो लिखा है इसके माध्यम से जानते हैं। सरकारी रिकॉर्ड वगैरह जो है उनको गिरफ्तार किया जाता था, फिर छोड़ा जाता था, तो ऐसी संस्थाएं वगैरह नजर वगैरह रखते थे, मैगजीन्स उनके माध्यम से हम जानते हैं। तो ये चीजें थी, ठीक है। उसके बाद में ब्राह्मणी सिद्धांतों में जाति भी वर्ण की तरह ही आधारित थी। कैसे? तो बेसिकली जैसे वर्ण जो थे वो जन्म पर आधारित थे, तो जाति भी ऐसी आधारित थी। हाँ ये जरूर था कि वर्ण जहाँ चार थे तो जातियां वहां पे बहुत सारी हुआ करती थी, ठीक है। कुछ जात कुछ लोग ऐसे काम करते थे जिनको वर्ण में नहीं रख सकते थे, तो उन्हें जातियों में जगह दी जाती थी, ये चीजें थी, ठीक है ना। तो मैंने आपको पिछली Video में सारे क्वेश्चन समझाए हैं, आप जाके देखिएगा। शासकों के द्वारा जो देवता थे इनसे जुड़ने के लिए क्या प्रयत्न किए गए थे, बेसिकली जो आपका सेकंड चैप्टर राजा किसान नगर उसके संबंध में, ठीक है। तो कुषाणों ने क्या क्या तरीके अपनाए थे वो यहाँ पे दिए गए, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर और भी यहाँ पे दिए गए थे बच्चों कि ईसा पूर्व प्रथम छह शताब्दी का काल विश्व इतिहास में महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है, क्योंकि भाई इसमें चिंतकों का उद्भव हो रहा था, इंसान और विश्वता के बीच में रिश्ते को समझने की एक नई जिज्ञासा समझ आ रही थी, गंगा घाटी में नए नए राज्य और शहर उभर रहे थे, सामाजिक आर्थिक जीवन में कई तरह के बदलाव आ रहे थे, पूर्व वैदिक परंपरा की जानकारी हमें इसी काल से मिलती है। तो ये चीजें थी, ठीक है ना, जो मैं आपको पिछली Video में समझा चुका हूँ। इब्न बतूता का परिचय और उसके भारत यात्रा का वर्णन कीजिए, तो ये भी आपको समझा चुका हूँ पिछली Video में, ठीक है ना। हाँ ये भी याद रखिएगा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अफवाहों और भविष्यवाणियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, इसको उदाहरण से स्पष्ट कीजिए, ठीक है ना। तो एनफील्ड राइफल के कारतूस की आप जो जो क्या था अफवाह ये बताएंगे, बाजार में आटे वाली अफवाह बताएंगे, चपाती की अफवाह बता देंगे, लोहा लोटा और खलासी युद्ध का मुद्दा, सैनिकों को समुद्र पार भेजा जाना, इसकी अफवाह बता देंगे। तो ये चीजें, ठीक है। बाकी मुगल काल में, मुगल काल में समाज में जाति कैसी थी, मीराबाई जी के बारे में ये क्वेश्चन तो मैं आपको पिछली Video में समझा चुका हूँ, जाके देख लीजिएगा, ठीक है। तो बच्चों इस तरह से आज का हमारा ये सेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अगर आप सभी को आज का ये Video अच्छा लगा तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों इस Video को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज्यादा मोटिवेशन का काम करता है। लाइक कीजिएगा, ठीक है। अपने सभी दोस्तों के साथ में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और आप सभी को आपके history के board के पेपर के लिए मेरी तरफ से और मेरे चैनल की पूरी की पूरी टीम की तरफ से आप सभी को आपके कल के पेपर के लिए, history के board के पेपर के लिए ऑल द बेस्ट। बहुत बढ़िया तरीके से पेपर करके आना, तैयारी ऑलरेडी अच्छी करवाई हुई है। अभी हम आप, आपकी एक लाइव क्लास भी लेने वाले हैं, उसको भी सभी बच्चे जरूर ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। बाकी मुलाकात होगी आपसे अगली Video में, और इस Video को आप सभी का देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली Video में। जय हिंद, वंदे मातरम।